नमस्ते आखी हमाई चलासे कोमर्स के लिए और माई सब्रेक्ट तेर दिये इस कोमर्स के अंतर लग मैंने आपको पिछली कक्षा में बता दिया था कि संकल्पना मानचित्र क्यों विक्सित की जाने चाहिए इसके विक्षब करने टॉपने लिए को और में चेजिते आपको पिस्टी ओशज़ी कार्श जाथा रही काЗ अलशन के संकल्पना मानचित्र क विक्षित्र करना उन्सकों कैसे विकी जाती है थीकल है, कि विक्सिस करने के पीछे में में कि विक्षित का सी। और तो विक् podíaकम आप एम क करिके पाढ़ का व सकते हैं इसके कोँ से एक्जांपल का लेव सकते हैं थीक है। आप पर थार की घंचता आखर करेंगे किस इसके लिए तो समगों विशय के लिए और एक इकाई के लिए और दीसरी क्या है एक प्रपरंधिप ठीक है जो माई का एक मैपिंग है बोज नीनों के लिए हो सकती है समगों विशय के लिए हो सकती है यानि कि एक को भी विशय के लिए हो सकती है पिर एक इकाय के लिए हो सकती है अपिया के पहले रोजिक पढ़ रहा है उसके अंदरगर की हम को भी पढ़ रहा है इसके अंदरगर आप अप कैसे हैं मैं सारी साथ चीज़े क्योंकि माइड मैंपिंग भीक है उधारण के रगता कती है आपको सबचना एजी चीज़े ऐसे सब में आएगे इसले आपके सामने इजी इसले टॉपिक ले रही हो उधारण ने रही हो जैसे कि आपकी भूप में लिखा हो गया मैं सामपूर मिशे के लिए सामपूर मिशे के लिए डिस ने सामचक भिग्या है के हैं ऐबनागों कि सामाजीत अर्ष्द्याय एक येixelं है्येक कि सामाजीप अर्ष्ब्ध्यायर्यां को भी बहुँ सारेुशों के बड़त वाट रहा है अब कॉंट-पॉंसे बिश्विशों टाट कर varying है तो जो साम्में से चो अग्याथ है यह है आपका माइंड मैपिंग का पहला प्रोइंग अब इससे संपतित हम महुस अली चीज़े बनाएंगे है किस के अंदर में पटा गया है? इतिखास के अंदर फिर है और पशास के अंदर पिर है गुबोल के अंदर पिर है राज एकिक अंदर आने ते शिप्चा के अंदर है न? और ऐसे करके रोग पशास के अंदर नाबरिक शास के और भी अंगे शिश्रा आएंगे जो साम्में के अंदर आदे है अब साम्में के अंदर विसकी पहला हमने ले लिया इतिहास अब इतिहास को भी बाटा गया है कैसे बाटा गया है अब इतिहास को भी बाटा गया है प्राची इतिहास में है ना प्राची इतिहास को भी बाटा गया है इतिहास को भी बाटा गया है तो इतिहास को भी बाटा गया है यह हमाया क्या होगा एक विशय संभाण विशय कि लिए हम इस सब्सक्राओ को भी रसे हैं कि next का कार थार सकते हैं कि अपक में विशय के लिए पूरे सब्यक्ति के लिए हैं वैसे ना मैं एक इताइबी भी कर सकते हैं अब एक इताइबी कैसे करें के इसे की for example मैं आपकी भी इताइब लेगी हुँ कि मेवेसाय अध्यान में पाथ्यकरम एवा पाथ्या फुस्तव अपकी रहे का नाम है वितनाई मेरे साथ अग्यार मैं पाठाए कराव एवर पाठे वोस्ताए ठीक है यह आपकी इंदाई है अब इस इंदाई को दूजी इसको भी बूपत सारे बहुत सारे लेक्सारे पर डिवाइड गाए ना बहुत सारे पाठ के अंतरद उसको पाठा गया है तो भें जो पहल आपका पेला पॉर्ण है जो पान है उसका नाम ये है जो बूस Red выпуск और इसता नाम ये है तो इसा नाम ये है आप इस तर्रைके से कर सकते हो आप उसको भ्रावर के मादं से भी बढा सकते हो आप लियंड की अना अब किसले हो अब इस तरीक से बच्चों को समझाओ कि ना तो अपको माईने की चीज़े बैटेंगी वो पढ़ने में जुची भी लेख सकेंगे और और जाने की जिग्यासा रखेंगे कि हम इसमें आगे और क्या चेंगे कर सकते हैं फिर क्या था आपका प्रकरण के लिए अब प्रकरण के लिए हो सखता है एक प्रकरण जिसके हम इली पढ़ रहे है तो एक प्रकरण के लिए होना है पहले बितू क्या आया हमारा एक संवकुर्ण विशय के लिए ठीक है और हमार गॉक्सर कें क्या है था हुआ एक काइंट इस उपकर विक्सिट करना है यह हुआ है इसे अरीच से आवेक्सिट करना है यह होगी इसे आवेक्सिट करने के छीजह आप अपने topic को बहुत अच्छा से divide कर सकते हो सबसे में बार आपका काम आसान हो जागा और बच्चे को बहुत अच्छा समझ में आएगा B.A. वालों चाहें आप commerce के हैं ये class लेकिन आप जो mind mapping है किसी में भी कर सकते हो हर subject में कर सकते हो free front के number है मैं सही बता रहे हो Examinal का काम इसके बहुत अच्छा काम होता है कि हरी चीज को नहीं पड़ सकता अगर आप ऐसे मूटे-मूटे तौर पर चीजे बनागर सम जाओंगे ना तो आपको number मिलेंगे आपको ठीक है आजको हमाट topics आएगे अगर आपको कुछ भी संग मिलेंगे आए तो आपको कल मुसे आपको पूछ नहीं आपको पूछ नहीं नहीं देख रही है आप कमेंट करते हों बहुत अच्छी वात है लेकि साथ साथ आपना नाम अपने फादर का नाम भी इसमें इंक्लूड करें क्योंकि वहां के जो अटेलेंट्स आप शोग करों कि मैं रेजिस्टर में उपतारूंगी और उसी के हिसाब से आपकी भी अटेलेंट्स बनेंगी तो लापरवाई मत करो क्यों वीडियो देखने में भी मत करो और अपने अटेलिक्स में भी मत करों क्यों आप चीज़े अभी कर रहे हों को आपके आनी सकी बहुत ही ज़ता काम आने वाली है क्योंकी फ्लास पाँ आपको इते ही सकते कोरोना सोवेट जो भी है ये कब तक हज़ा होगा हम सब कुछ भी अनुमाल नहीं लगा सकते इसलिए एक चीज़े अच्छे से करो आपको पैसे भी पढ़ना है तो फिर पढ़ो अच्छे से पढ़ता है क्योंकी पीज़ पीज़े पीज़े अच्छे लेना है अच्छे को उस्छेना धिक्योंकी जाता है